Hello students, this is Nitin Dhingra और आज जो हम चैप्टर करने वाले हैं वो है क्लास टेन का चैप्टर नंबर फोर। चैप्टर है साइंस का और चैप्टर का नेम है Carbon and its Compounds. तो इस चैप्टर को पूरा डिटेल में बहुत ही बढ़िया डीप नॉलेज के साथ पढ़ने वाले हैं स्टूडेंट्स। सो एनर्जाइज होके बैठ जाओ और सीखने की इच्छा है तो जाग जाओ। So let's start. तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब तो बनता है स्टूडेंट्स। तो आइए स्टार्ट करते हैं फिर कि Carbon and its compound में क्या कुछ पढ़ने लायक है, क्या कुछ कंसेप्ट आपके क्लियर करने हैं जो आपको कहीं पे क्लियर नहीं हो पाते वो मैं करूंगा बिल्कुल आपके बहुत ही बढ़िया से कंसेप्ट क्लियर। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स जानते हैं कि Carbon क्या होता है। Carbon एक एलिमेंट है, ठीक है स्टूडेंट्स। Carbon क्या है? एक एलिमेंट है जो इस अर्थ पे, अर्थ की क्रस्ट पे, एटमॉस्फेयर में सब जगह मिलता है। तो स्टूडेंट्स क्या आपको पता है कि एटमॉस्फेयर में कितना Carbon है या फिर कितना Carbon डाइऑक्साइड है? तो यस I मेरे को लगता है कि आपको पता होगा। तो कितना है? Zero point zero three percent. ये तो आपको पता ही है, zero point zero three percent जो है सी ओ टू एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट रहता है, ये आप सबको पता है। अब एक क्वेश्चन मैं आपको और बता देता हूं कि अर्थ की जो क्रस्ट है, जो अर्थ की सरफेस है, वो ज़मीन जहाँ पे हम अपने घर बनाते हैं, जहाँ पे हम खेत में फसलें उगाते हैं, उस ज़मीन पे क्रस्ट में कितना परसेंट Carbon होता है? तो वो होता है zero point zero two percent, ठीक है। तो Carbon अर्थ की क्रस्ट में कितना है? Zero point zero two percent. और एटमॉस्फेयर में कितना है? आपको पता है एटमॉस्फेयर में है zero point zero three percent. तो एक Carbon में ऐसी क्या चीज़ है स्टूडेंट्स? हमारे हमारा जो पीरियोडिक टेबल है या जितने भी एलिमेंट्स के बारे में हमें पता है, लगभग एक सौ अठारह, एक सौ बीस बहुत सारे एलिमेंट डिस्कवर्ड हैं। तो Carbon में कुछ तो स्पेशल बात होगी कि Carbon के ऊपर एक पूरा ही चैप्टर बना दिया है ना, समझ रहे हो? तो Carbon में कुछ ना कुछ ऐसी बात है, तो वो बातें आज हम Carbon के बारे में सीखेंगे। तो वो क्या बातें हैं वो सीख लेते हैं। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि Carbon एक ऐसा एलिमेंट है जो इस अर्थ पे, इस यूनिवर्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा चीज़ों में पाया जाता है। चाहे हमारी बॉडी हो, चाहे आपकी कोई लकड़ी हो, वुड हो, है ना। तो जितनी भी बहुत सारी चीज़ें अर्थ के ऊपर मिलती हैं, लगभग हर चीज़ के अंदर जो है आपको Carbon मिल सकता है। तो Carbon एक ऐसा एलिमेंट है, इसलिए Carbon की स्टडी तो बनती है, है ना। तो इसलिए हम Carbon के बारे में पढ़ रहे हैं। तो Carbon को जो है ना वर्सेटाइल एलिमेंट भी बोलते हैं। वर्सेटाइल कि इसके अंदर बहुत अच्छी अच्छी, बहुत तगड़ी तगड़ी प्रॉपर्टीज़ हैं। कि इसके एक एलिमेंट की प्रॉपर्टीज़ है कि वो बहुत ज़्यादा सॉलिड है, बहुत टफ है, जैसे कि डायमंड। एक एलिमेंट ऐसा है जो सॉफ्ट है, साबुन की तरह, जैसे ग्रेफाइट। एक एलिमेंट टफ, एक बहुत सॉफ्ट। देख रहे हो इसके कंपाउंड्स किस तरह के हैं, मतलब वर्सेटाइल है, सॉफ्ट भी हैं, हार्ड भी हैं, इलेक्ट्रिसिटी भी कंडक्ट करते हैं, नहीं भी करते हैं, है ना। तो बहुत सारी वेरिएशन है इसके अंदर, तो वो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। तो स्टार्ट कर लेते हैं।
सबसे पहले हम जानते हैं कि Carbon का एटॉमिक नंबर क्या होता है। स्टूडेंट्स, Carbon का एटॉमिक नंबर बताओ क्या होता है। Carbon का एटॉमिक नंबर होता है सिक्स। Carbon का एटॉमिक नंबर कितना होता है? सिक्स। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखेंगे हम? इसको हम लिखेंगे टू कोमा फोर। क्या आपको पता है ये मैंने क्या लिखा है टू कोमा फोर? तो नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूं कि कोई भी एटम, कोई भी एलिमेंट, उसका सबसे अंदर होता है न्यूक्लियस, ठीक है। एटम के अंदर क्या होता है? एक न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या रहते हैं स्टूडेंट्स? ऑर्बिट्स। वो ऑर्बिट्स जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन घूमते हैं। तो ये आपने क्लास नाइन में पढ़ रखा है, I hope कि आपको अच्छे से आता होगा। नहीं आता है तो आप मेरी क्लास नाइन की वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। तो ये कोई जनरल सा एक एटम है जिसका यहाँ पे न्यूक्लियस है, उसका ये फर्स्ट ऑर्बिट है, फिर सेकंड है, फिर थर्ड, फोर्थ, ऐसे ऐसे ऑर्बिट आगे आते हैं। तो जो किसी भी एटम का फर्स्ट ऑर्बिट होता है उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? उसके अंदर टू इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। और इसको हम के शेल भी बोलते हैं। ये है के, ये है एल, इसके बाद आएगा एम, फिर एन। मतलब अगर मैं एक और सर्कल लगा दूं तो एम, एक और सर्कल लगा दूं या ऑर्बिट लगा दूं तो एन होगा। तो के शेल के अंदर दो ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, ठीक है। अच्छा ठीक है जी। फिर एल के अंदर, सॉरी यहाँ पे बना दिया मैंने, ये तो न्यूक्लियस का था, ठीक है, यहाँ नहीं बनाना था, इससे बाहर ये ये फर्स्ट ऑर्बिट है। तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? दो। दो मैंने बना दिए। तो अगर फर्स्ट ऑर्बिट है उसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं और उसकी कैपेसिटी कितनी है? दो की है। उसके बाद जो एल है, एल वाला ऑर्बिट है, उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? उसके अंदर इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं स्टूडेंट्स आठ, एट इलेक्ट्रॉन्स। तो इसकी कैपेसिटी कितने की है? एट की। इसकी कैपेसिटी कितने की थी? टू की। अब Carbon की बात करते हैं। देखो Carbon का एटॉमिक नंबर था सिक्स, तो उसके फर्स्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते थे? टू। तो हमने दो यहाँ पे लगा दिए, राइट। अब उसके बाद जो उसका सेकंड ऑर्बिट है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन है उसके पास? फोर। तो यानी कि यहाँ पे मैं फोर इलेक्ट्रॉन्स लगा देता हूँ, टू थ्री फोर। स्टूडेंट्स ठीक है, इस डायग्राम को जरा ध्यान से समझ लो क्योंकि ये पूरे चैप्टर का बेसिक कंसेप्ट है और ये आपको पूरे चैप्टर में बहुत हेल्प करेगा। तो इसको ध्यान रखना कि Carbon का एटॉमिक नंबर सिक्स होता है, ठीक है, और एटॉमिक नंबर क्या होता है? एटॉमिक नंबर किसी भी एटम के अंदर जितने भी नंबर ऑफ प्रोटॉन्स प्रेजेंट होते हैं उसको बोलते हैं उसका एटॉमिक नंबर। तो Carbon का एटॉमिक नंबर अगर सिक्स है तो इसका मतलब उसके अंदर प्रोटॉन्स कितने हैं? सिक्स, ठीक है, और इलेक्ट्रॉन्स भी कितने हैं? Six, right. तो अच्छा, और, और एक चीज, एक क्वेश्चन और, Carbon का एटॉमिक मास कितना होता है? तो Carbon का एटॉमिक मास होता है ट्वेल्व। Carbon का एटॉमिक मास कितना होता है? ट्वेल्व। तो एटॉमिक मास को कैसे डिफाइन करते हैं? एटॉमिक मास को डिफाइन करते हैं sum of protons and neutrons in a atom.
एक एटम में कितने प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, अगर उन सबको टोटल कर दें तो आता है क्या, वो आता है एटॉमिक मास। चलो ये नाइन्थ में आप पढ़ चुके हो, ये इस पे ज़्यादा डिटेल नहीं जाएंगे। तो मैंने आपको बताया Carbon का एटॉमिक नंबर सिक्स है, उसके फर्स्ट ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन आ सकते थे और वो दो आ गए हैं। उसके बाद उसके पास इलेक्ट्रॉन बचते हैं चार, ये उसके सेकंड ऑर्बिट में आ गए हैं। ठीक है, अगर ये आपको क्लियर है तो मैं आगे बढ़ता हूँ। तो मैं आगे बढ़ते बढ़ते आपको ये बताता हूँ कि इस पे यहाँ पे जो कंपाउंड्स होते हैं, जो एलिमेंट्स होते हैं, वो दो तरह के रिश्ते बनाते हैं आपस में। रिश्ते मतलब यार देखो, मैं हूँ, मेरा आपसे कुछ रिश्ता है, मेरा आपसे कुछ रिलेशन है, मेरा मेरे मम्मी पापा से कुछ रिलेशन है, आपका अपने फादर से मदर से कुछ रिलेशन है, आपकी बहन से कुछ रिलेशन है, आपके दोस्तों से कुछ रिलेशन है। तो ये जो रिलेशन होता है केमिस्ट्री में, इस रिलेशन को बोलते हैं हम क्या, बॉन्ड। ठीक है स्टूडेंट्स, इस रिलेशन को हम क्या बोलते हैं केमिस्ट्री में, इस रिलेशन को हम बोलते हैं बॉन्ड। तो अब केमिस्ट्री में जो ये रिलेशन है बॉन्ड, तो ये बॉन्ड बनता कैसे है भाई? ये बॉन्ड बनने के दो तरीके हो सकते हैं। ठीक है, मैंने आपको बताया एक रिश्ता दो बंदों में, उस रिश्ते को हम केमिस्ट्री में, जो हम केमिस्ट्री का चैप्टर पढ़ रहे हैं, उसको बोलते हैं बॉन्ड। तो ये जो बॉन्ड है ये दो तरीके से बन सकता है। तो वो दो तरीके क्या हैं वो बता देता हूं मैं। फर्स्ट तरीका होता है आयनिक बॉन्ड और सेकंड तरीका होता है कोवलेंट बॉन्ड। ठीक है, दो तरह के बॉन्ड होते हैं, आयनिक बॉन्ड और कोवलेंट बॉन्ड। इन दोनों बॉन्ड को समझ समझाता हूं आपको अच्छे से। एक एग्जांपल भी लिख देता हूं यहाँ पे साथ साथ। N A C L, ये बहुत ही कॉमन, बहुत ही पॉपुलर एग्जांपल है जो हर एक को पता होता है। N A C L क्या होता है? सोडियम क्लोराइड होता है। और N A C L कैसे बनता है? जब भी N A C L बनता है तो Na positive होता है, Cl negative होता है। अब इस पॉजिटिव नेगेटिव को मैं अभी आपको समझाता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि दो तरह के रिश्ते होते हैं एलिमेंट्स के बीच में जो बनते हैं, वो होते हैं आयनिक बॉन्ड्स और कोवलेंट बॉन्ड। अब आयनिक बॉन्ड क्या होता है, कोवलेंट बॉन्ड क्या होता है, इसके अंदर डिफरेंस भी पेपर में आपको पूछ सकता है। तो मैं इसके डिफरेंस भी आपको बता देता हूँ अभी के अभी। ठीक है, डिफरेंस के साथ साथ मैं आपको पहले ये तो बता दूं कि ये होता क्या है। तो आयनिक बॉन्ड क्या होता है? आयनिक बॉन्ड को समझने से पहले एक एग्जांपल समझ लो। एग्जांपल कुछ ऐसा है कि सपोज करके मेरे को कुछ बिजनेस करना है। ठीक है, अगर मुझे कोई बिजनेस करना है तो मुझे उसमें कुछ पैसे लगाने पड़ेंगे, इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। ठीक है, तो बट मेरे पास पैसे है नहीं, तो मैं क्या करूंगा स्टूडेंट्स, मैं जाऊंगा बैंक के पास, मैं मांगूंगा लोन। ठीक है, तो बैंक क्या करेगा, मुझे कुछ पैसे उधार देगा और मैं अपना बिजनेस स्टार्ट कर लूंगा। तो जब कभी ऐसा हो कि एक बंदा, जैसे कि क्लोरीन है, एक बंदा जिसके पास पैसे नहीं हैं वो जाता है बैंक के पास, सोडियम के पास। ठीक है, इसके पास पैसे नहीं है तो ये जाता है सोडियम के पास। सोडियम के पास जाके कहता है कि सर बिजनेस के लिए पैसे चाहिए, यानी कि मुझे इलेक्ट्रॉन चाहिए, ठीक है। बिजनेस को, पैसे को आप इलेक्ट्रॉन से रिलेट करके समझना। तो इसको जब इलेक्ट्रॉन चाहिए, इसको जब पैसे चाहिए, तो ये इससे उधार मांगता है, ठीक है। तो सोडियम क्या करता है, सोडियम कहता है कि ठीक है बेटा ले जा पैसे, जा जी ले अपनी ज़िंदगी, ओके। तो क्लोरीन जो है पैसे लेकर के आ गया सोडियम से, पैसे क्या, इलेक्ट्रॉन। तो सोडियम लेकर के, सॉरी क्लोरीन पैसे लेकर के आ गया सोडियम से, इसलिए क्लोरीन के ऊपर उधार है और ये उधार को दिखाते हैं माइनस से, और सोडियम ने उधार दिया तो उसको दिखाते हैं प्लस से। अब ये उधार वाला कंसेप्ट क्या है ये मैं बड़े अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। उधार में ऐसा है ना कि बैंक ने तो उधार दे दिया कि जा भाई, बैंक ने ऐसा नहीं कहा था, ऐसा नहीं बोला बैंक ने कि मुझे भी पार्टनरशिप करनी है या ऐसा कुछ नहीं बोला। तो जब कभी भी जब कभी भी एक एलिमेंट एक इलेक्ट्रॉन को कंप्लीटली छोड़ दे, ठीक है, जब कभी भी एक एलिमेंट जैसे सोडियम ने किया, एक इलेक्ट्रॉन को कंप्लीटली छोड़ दे और एक एलिमेंट उस इलेक्ट्रॉन को ले ले, अपने पास रख ले, ठीक है, एक ने छोड़ दिया एक ने ले लिया, इस तरह से जो बॉन्ड बनता है उस बॉन्ड को आयनिक बॉन्ड कहते हैं, जो कि सोडियम क्लोराइड बनाता है, ठीक है। अब सोडियम क्लोराइड ये बॉन्ड बना रहा है, ये कैसे बना रहा है फटाफट से समझ लो। सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है इलेवन, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है सेवनटीन, ठीक है। तो सोडियम का अभी अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूं तो two comma eight comma one, first orbit में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते थे, टू आ गए, सेकंड में आ सकते थे आठ आ गए, थर्ड में भी आठ आ सकते थे, बट ये तो ग्यारह है तो दो आठ एक ही आएगा, राइट। अब बारी आई क्लोरीन की। क्लोरीन के फर्स्ट ऑर्बिट में टू आएंगे, सेकंड में एट आएंगे और थर्ड में आएंगे सेवन, क्योंकि दो और आठ दस और सात सत्रह इसका एटॉमिक नंबर है। अब क्या करना है, अब करना कुछ ऐसे है कि क्लोरीन सोच रहा है, क्योंकि थर्ड ऑर्बिट में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन आठ आ सकते हैं, क्लोरीन सोच रहा है ये भगवान कोई ऐसा बंदा दे दे जो मुझे एक इलेक्ट्रॉन दे दे और मेरे यहाँ पे आठ हो जाएं और मैं एकदम स्टेबल हो जाऊंगा, जो कुछ मुझे चाहिए था वो सब कुछ मिल जाएगा। अब सोडियम क्या सोच रहा है, सोडियम सोच रहा है हे भगवान मुझे कोई सात इलेक्ट्रॉन तो देगा नहीं, क्योंकि तीसरे ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन आते हैं आठ, तो भगवान कोई मेरा एक इलेक्ट्रॉन ले ले, ठीक है, मेरे पास एक्स्ट्रा पड़ा है, अगर ये मेरा कोई इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो मैं भी क्या हो जाऊंगा, सेट हो जाऊंगा, मैं फ्री हो जाऊंगा, मेरे को भी किसी चीज़ की ज़रूरतें रहेंगी नहीं। तो ऐसा ही हुआ, फिर क्लोरीन गया मांगने के लिए, सोडियम रेडी था देने के लिए, तो सोडियम ने ये इलेक्ट्रॉन दिया छोड़ और यहाँ पे आ गया, तो यहाँ पे हो गया seven plus eight, seven plus one eight, यानी कि ये हो गया two comma eight comma eight, दो आठ दस और आठ अट्ठारह, और ये हो गया टू कोमा एट। तो देखो इसका first orbit full, second orbit full.
इसका first orbit full, second full, third भी फुल। तो जब कभी भी इस तरह से बॉन्ड बनता है कि एक इलेक्ट्रॉन दे दे और एक इलेक्ट्रॉन ले ले, तो उसको बोलते हैं आयनिक बॉन्ड, ठीक है। और आयनिक बॉन्ड की एक चीज ये ध्यान रखना, आयनिक बॉन्ड की या बॉन्ड की, कोई भी बॉन्ड तब बनता है स्टूडेंट्स, कोई भी बॉन्ड तब बनता है जब वो अपने एलिमेंट को इस तरह से अरेंज कर लेता है कि उसके ऑर्बिट इलेक्ट्रॉन से भर जाते हैं। इस थ्योरी को हम बोलते हैं students octet theory. Octet theory, oct का मतलब होता है आठ, सबको अपने आठ आठ पूरे करने हैं कि मेरे आठ हो जाएं, मेरे आठ हो जाएं, राइट स्टूडेंट्स। ज़्यादा डिटेल हो रही है, आगे बढ़ते हैं। तो आयनिक बॉन्ड कब बनता है? जब कंप्लीटली कंप्लीट ट्रांसफर हो जाती है इलेक्ट्रॉन की, ठीक है, इलेक्ट्रॉन कंप्लीटली ट्रांसफर हो जाता है। दूसरा, आयनिक बॉन्ड होते हैं स्ट्रॉन्ग, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा हाई, मेल्टिंग पॉइंट हाई, ठीक है, मेल्टिंग पॉइंट होता है हाई, और मेल्टिंग पॉइंट हाई है, हार्ड होंगे ये बहुत ज़्यादा, ये क्या होंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड, मेल्टिंग पॉइंट हाई होगा, ये बहुत ज़्यादा क्या होंगे, हार्ड भी होंगे, ठीक है। तो ये क्या हो गया स्टूडेंट्स, आयनिक बॉन्ड के बारे में मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया। अब मैं आपको बता देता हूँ कि आयनिक बॉन्ड तो आपने पढ़ लिया, अब आयनिक बॉन्ड के साथ साथ कोवलेंट बॉन्ड भी देख लो भाई। कोवलेंट बॉन्ड क्या होता है उसके बारे में बता दूं तो कोवलेंट बॉन्ड कब बनता है? कोवलेंट बॉन्ड तब बनता है जब इस तरह से कोई भी एलिमेंट ना मिले जो इलेक्ट्रॉन दे सके, मतलब किसी के पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है ही नहीं देने के लिए, और कोई ऐसा एलिमेंट भी है जिसके पास रिसीव करने के लिए भी पूरी तरह से नहीं है, तो बीच की कंडीशन जब आ जाए ना तब बनता है कोवलेंट बॉन्ड। तो कोवलेंट बॉन्ड बनता है कब? जब होती है शेयरिंग। अब भैया ये क्या वर्ड है, शेयरिंग कैसे होती है? शेयरिंग सिखा देता हूं आपको मैं, शेयरिंग का मतलब क्या है। देखो Carbon का एक कंपाउंड है, कंपाउंड Carbon का क्या है, चलो मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं ऑक्सीजन का, या Carbon का ही ले लेते हैं। चलो सी एच फोर एक कंपाउंड है Carbon का, सी एच फोर, ठीक है। सी एच फोर को बोलते हैं क्या, मीथेन, इसको बोलते हैं मीथेन। तो मीथेन कैसे बना है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, तब आपको समझ आ जाएगा कि कोवलेंट बॉन्ड क्या होता है, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं रब कर देता हूं ताकि स्पेस बन जाए, ठीक है स्टूडेंट्स, एक मिनट रुको, मैं थोड़ा रब कर देता हूं, यहाँ पे कर देता हूं, ठीक है। तो मैं आपको सी एच फोर के बारे में बता देता हूँ। सी एच फोर Carbon का ये कंपाउंड है जो कि कोवलेंट बॉन्ड से मिलके बना है। यहाँ पे हम कोवलेंट की प्रॉपर्टीज लिख लेंगे। तो सी एच फोर के बारे में मैं आपको बता रहा था। सी एच फोर देखो, Carbon का एटॉमिक नंबर है सिक्स, यानी कि टू कोमा फोर, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है वन। अब स्टूडेंट्स हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन है तो हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन्स भी वन है, प्रोटॉन भी वन है, यानी कि हाइड्रोजन को अगर एक इलेक्ट्रॉन और मिल जाए तो इसका फर्स्ट ऑर्बिट भर जाएगा ना। तो इसका फर्स्ट ऑर्बिट अगर भर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, हैप्पी हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा, ये कहेगा एकदम ओके, सब कुछ बढ़िया हो गया।
Carbon के साथ क्या है, Carbon को अगर चार और इलेक्ट्रॉन मिल जाए, क्योंकि सेकंड ऑर्बिट में कितने चाहिए, एट इलेक्ट्रॉन, तब जाके Carbon हैप्पी होगा। या फिर कोई चार के चार ले ले, कोई चार के चार लेगा नहीं और कोई चार और इसको देगा नहीं, ठीक है। थोड़ा बहुत उधार दिया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा कोई बैंक पूरा का पूरा उधार दे देगा। बैंक भी कहेगा कि थोड़ा भाई अपना पैसा भी लगाओ, बिजनेस करना है तो। बैंक का एग्जाम्पल लेके समझा रहा था ना आपको, तो ठीक है। तो देखो फिर सी एच फोर कैसे बनता है, यहाँ है Carbon, ठीक है, और हाइड्रोजन कितने हैं, चार। एक हाइड्रोजन यहाँ लिखा, एक हाइड्रोजन यहाँ लिखा, एक हाइड्रोजन यहाँ लिखा, एक हाइड्रोजन यहाँ लिखा, तो सी एच फोर ऐसे ही बनेगा ना, एक Carbon और चार हाइड्रोजन। अब इस हाइड्रोजन के पास था एक इलेक्ट्रॉन, इसके पास भी था एक इलेक्ट्रॉन, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन और इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन, सबके पास एक एक इलेक्ट्रॉन थे। Carbon के पास कितने इलेक्ट्रॉन थे? Carbon के ये दो इलेक्ट्रॉन तो अंदर बिल्कुल सेट बैठे हैं, इनसे तो कोई मतलब नहीं होगा, ये तो बाहर आएंगे नहीं। तो Carbon के पास इलेक्ट्रॉन पड़े हैं जो यूज हो सकते हैं चार, तो एक ये Carbon का इलेक्ट्रॉन, दूसरा, तीसरा और ये चौथा, ठीक है, Carbon के इलेक्ट्रॉन। अब स्टूडेंट्स क्या है कि Carbon जो है, देखो Carbon ने क्या कहा हाइड्रोजन से, Carbon ने हाइड्रोजन से कहा कि हाइड्रोजन बेटा ये जो मेरा इलेक्ट्रॉन है ना, जिसको मैंने क्रॉस से दिखाया है, तो समझ ले ये तेरा इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तू क्या समझ ले, तू समझ ले ये तेरा ही इलेक्ट्रॉन है, तू ये समझ के बैठ जा। तो हाइड्रोजन ने कहा अच्छा जी ठीक है समझ लेता हूँ। Carbon ने इस हाइड्रोजन को भी कहा बेटा तू भी समझ ले कि मेरा इलेक्ट्रॉन तेरा है, और तू भी समझ ले यार, और तू भी समझ ले मेरे भाई, सबको बोल दिया। तो अब हाइड्रोजन देखो कितना हैप्पी है, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन था, दूसरा आ गया Carbon से, ये भी Carbon से आ गया, ऐसे ही सबके पास आ गया। और ये इलेक्ट्रॉन आया कैसे? Carbon के पास ही पड़ा है, देखो Carbon के पास है, Carbon ने दिया नहीं है, Carbon ने कहा है अपना समझ यूज कर ले पर रहेगा मेरे पास ही, ठीक है। तो देखो Carbon ने क्या किया, शेयर किया। Carbon ने कहा शेयर कर ले तू इस इलेक्ट्रॉन को अपने को। फिर Carbon ने कहा कि अगर मैं शेयरिंग के लिए दूंगा ना तो जो तेरा इलेक्ट्रॉन है तेरे पास, तो वो मैं भी तो शेयर कर सकता हूं उसको, ऐसा थोड़ी है कि मैं ही देता रहूं कि नहीं नहीं। तो हाइड्रोजन ने कहा कि ठीक है सर, आप मैं आप मुझे दे रहे हो तो मैं भी तो आपको दे सकता हूँ। ने कहा बहुत बढ़िया। तो फिर ऐसा हुआ कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स थे हाइड्रोजन के, देखो ये हाइड्रोजन के चार इलेक्ट्रॉन थे ना, ये चारों के चार शेयरिंग में आ गए Carbon के साथ। तो Carbon को देखो पहले, Carbon को कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए थे सेकंड ऑर्बिट में? एट। Carbon के पास थे कितने? फोर। तो अब देखो Carbon के पास कितने हैं, एक दो तीन चार, ये तो Carbon के पास ऑलरेडी थे, बट एक दो तीन चार, चार हाइड्रोजन ने एक एक इलेक्ट्रॉन दे दिया Carbon को शेयरिंग बेसिस पे कि आप भी शेयर कर लो। तो जब ऐसी शेयरिंग हुई तो Carbon के पास भी कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? आठ।
सिमिलरली इस हाइड्रोजन को चाहिए था, एक इलेक्ट्रॉन था, एक और चाहिए था, Carbon ने दिया इसको, इसके दो हो गए, इस हाइड्रोजन के दो हो गए, इस हाइड्रोजन के पास भी दो हो गए, इस हाइड्रोजन के पास भी दो इलेक्ट्रॉन हो गए। तो इस तरह से हाइड्रोजन के भी अपना जो उसको इलेक्ट्रॉन्स की कमी थी पूरी हो गई, Carbon की भी कमी पूरी हो गई। बट क्या इशू है? इशू ये है कि यहाँ पे सोडियम ने इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया था और क्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन पकड़ लिया था, पर यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ है। यहाँ पे हुआ ये है कि दोनों ने शेयर किया, हाइड्रोजन ने भी शेयर किया है, Carbon ने भी शेयर किया। तो जब भी कभी शेयरिंग बनती है तो शेयरिंग कौन सी होती है? कोवलेंट बॉन्ड्स, ठीक है। और शेयरिंग से जो बॉन्ड बनता है उसे कोवलेंट बॉन्ड कहते हैं। वो वीक होता है, ठीक है, वो स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, उसका मेल्टिंग पॉइंट लो होता है, ठीक है, मेल्टिंग पॉइंट होगा लो। क्यों होगा लो? क्योंकि ये जो बॉन्ड बनता है Carbon का हाइड्रोजन के साथ, जो शेयरिंग वाला बॉन्ड होता है, ये थोड़ा वीक होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, और ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, ठीक है। तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग है, ये वीक है, तो क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है तो मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा है, और क्योंकि ये बॉन्ड वीक है, ये रिश्ता वीक है, तो ये मेल्टिंग पॉइंट थोड़ा कम होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अभी आपने देख लिया कि कोवेलेंट बॉन्ड क्या है और आयनिक बॉन्ड क्या है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन समझा देता हूं आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि आप मुझे ये बताओ कि Carbon किस तरह के बॉन्ड बनाता है। भाई Carbon मैंने आपको दिखाई दिया किस तरह के बॉन्ड बना रहा है, कोवलेंट बॉन्ड बना रहा है। कैसे बॉन्ड बना रहा है? कोवलेंट। तो Carbon आयनिक बॉन्ड नहीं बनाता क्या? नो सर, Carbon कभी आयनिक बॉन्ड नहीं बनाता। Carbon हमेशा कैसे बॉन्ड बनाता है? Covalent bond. तो भाई अब क्वेश्चन आया कि ऐसा क्यों है कि Carbon सिर्फ और सिर्फ कोवलेंट बॉन्ड ही बनाता है, आयनिक बॉन्ड क्यों नहीं बनाता? तो चलो इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको देता हूं कि क्या है कि Carbon सिर्फ और सिर्फ आयनिक कोवलेंट बॉन्ड ही बना रहा है, आयनिक क्यों नहीं बना रहा। तो ये देखते हैं अभी, ठीक है। हम मेरे को लग रहा है कि जो मैंने आपको थोड़ा कंसेप्ट दिया थोड़ा लेंथी था, बट ये लेंथी हो सकता है पर समझने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और समझ तो आना ही चाहिए। तो देखो स्टूडेंट्स फिर सीख लेते हैं कि Carbon कोवलेंट बॉन्ड क्यों बना रहा है। तो भाई Carbon कोवलेंट बॉन्ड इसलिए बना रहा है, why carbon make covalent bond, ये है question, very important question of the chapter. तो भाई Carbon कोवलेंट बॉन्ड क्यों बना रहा है? नंबर एक रीजन, स्मॉल साइज। भाई Carbon का एटॉमिक नंबर है छह, तो उसका एटॉमिक साइज है छोटा, ठीक है।
इसी रीजन की इसी रीजन को मैं दो पार्ट्स में एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है। अब देखो Carbon का एटॉमिक नंबर कितना था, Carbon का एटॉमिक नंबर था सिक्स। फर्स्ट ऑर्बिट में आते हैं टू, सेकंड में आते हैं फोर। तो भाई Carbon कोवेलेंट बॉन्ड क्यों बना रहा है, क्वेश्चन ये है। मैं ये बोल रहा हूं कि Carbon आयनिक बॉन्ड क्यों नहीं बना रहा, मैं आपको इससे एक्सप्लेन करता हूं। भाई जब आयनिक बॉन्ड बनाना होता है ना, तो एक एटम इलेक्ट्रॉन छोड़ देता है, है ना, एक एटम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को छोड़ देता है। तो Carbon भी अगर ये चार के चार इलेक्ट्रॉन को छोड़ देता, ठीक है, और इसका ये वाला ऑर्बिट में दो ही रह जाते, तो Carbon भी कैसा हो जाता, एकदम एकदम आयनिक हो जाता। बट Carbon ये चारों इलेक्ट्रॉन छोड़ता नहीं है। क्यों नहीं छोड़ता भाई? ये है Carbon का न्यूक्लियस, ये फर्स्ट ऑर्बिट, ये सेकंड ऑर्बिट। Carbon के फर्स्ट ऑर्बिट में आए दो इलेक्ट्रॉन, सेकंड में आएंगे चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो राइट, आगे देखो, अब Carbon का साइज है छोटा, Carbon स्मॉल एटम है, स्मॉल साइज। तो अगर इससे ये इलेक्ट्रॉन निकालने हैं तो देखो इलेक्ट्रॉन्स के बारे में समझते हैं। इलेक्ट्रॉन होता है नेगेटिव चार्ज, न्यूक्लियस पे होता है पॉजिटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन पे होता है नेगेटिव, न्यूक्लियस पे होता है positive. Positive charge negative charge को अट्रैक्ट करके रखता है, अपनी तरफ खींच के रखता है। इसका मतलब न्यूक्लियस भी इन इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच के रखता होगा, राइट। तो यस, न्यूक्लियस खींच के रखता है। तो क्योंकि साइज छोटा है, न्यूक्लियस के पास में है, बहुत बहुत ज्यादा क्लोज है इलेक्ट्रॉन्स, तो क्योंकि न्यूक्लियस के इलेक्ट्रॉन क्लोज हैं, तो इसलिए ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो चार इलेक्ट्रॉन हैं, ये न्यूक्लियस से बहुत ज्यादा क्लोज है, बहुत ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से Carbon के पास खींचे पड़े हुए हैं। तो क्योंकि ये Carbon के बहुत ज्यादा क्लोज हैं, तो इन इलेक्ट्रॉन को निकाल पाना बहुत मुश्किल है। तो अगर ये इलेक्ट्रॉन निकलेंगे ही नहीं, Carbon के बाहर ही नहीं जाएंगे, तो Carbon कैसे करेगा कंप्लीट ट्रांसफर? नहीं कर पाएगा। सो, इसलिए Carbon क्या नहीं बना सकता, आयनिक बॉन्ड नहीं बना सकता। ये कौन सा केस था? केस नंबर वन था, जब मैंने कहा कि Carbon आयनिक बॉन्ड क्यों नहीं बनाता, ठीक है। अब केस नंबर टू कि ये चार इलेक्ट्रॉन दे नहीं सकता, राइट। तो भाई चार इलेक्ट्रॉन इसके पास और दे दूं मैं, तो ये क्या हो जाएगा, टू कोमा एट, तो ये स्टेबल हो जाएगा। ऑक्टेट थ्योरी, ऑक्टेट थ्योरी क्या कहती है, सेकंड ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन आ जाएं भगवान और मैं आराम से बैठूं। ऑक्टेट थ्योरी का कंसेप्ट स्टूडेंट्स ये है कि हर आदमी चाहता है लाइफ में स्टेबिलिटी, कि मैं स्टेबल हो जाऊं, मेरे पास बहुत सारा पैसा आ जाए, मुझे कोई काम ना करना पड़े। तो Carbon, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, सारे के सारे एलिमेंट इसी यही यही चाहते हैं कि हमारा सेकंड ऑर्बिट पूरा भर जाए, या जिस भी ऑर्बिट में वो हैं, चाहे थर्ड ऑर्बिट है, वो पूरा भर जाए भाई। जैसे क्लोरीन में क्या था, क्लोरीन में देखा था ना, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर था सत्रह, तो टू कोमा एट कोमा सेवन, तो क्लोरीन क्या कर रहा था, एक इलेक्ट्रॉन ले रहा था, तो टू एट एट हो गया था। तो ये टू एट एट जब हुआ था तो इसने अपना ऑक्टेट पूरा भर लिया था, इसने अपना कोटा पेट भर लिया कि मुझे पूरा पैसा चाहिए। तो इसके पास जब इतने सारे ये आगे थे तो इसका कोटा पूरा हो गया, तो ये फिर सेटल होके बैठ गया था। तो हर एक एलिमेंट क्या चाहता है, हर एक एलिमेंट यही चाह रहा होता है कि उसका जो है ना ऑर्बिट भर जाए। तो भाई सभी यही चाहते हैं। तो Carbon को क्या मैं चार इलेक्ट्रॉन और नहीं दे सकता? दे सकता हूं, पर क्या Carbon चार और इलेक्ट्रॉन ले ले लेगा? देखो ये Carbon का स्ट्रक्चर है, फर्स्ट ऑर्बिट पूरा है, सेकंड ऑर्बिट में चार इलेक्ट्रॉन पड़े हैं। मैंने इसको चार और इलेक्ट्रॉन देने शुरू किए, चार नहीं मैं एक मानता हूं, चलो मैंने एक इलेक्ट्रॉन दिया और बाहर से किसी और ने, तो जैसे ही और इलेक्ट्रॉन आएगा तो क्या होगा, इन दो, ये भी नेगेटिव चार्ज, ये भी नेगेटिव चार्ज, ये भी नेगेटिव चार्ज, क्या होगा, सेम चार्ज तो रिपेल करते हैं। तो भाई अगर रिपेल करेंगे तो ये इलेक्ट्रॉन इधर खिसकेगा, ये इलेक्ट्रॉन इधर खिसकेगा, है ना, बीच में और नेगेटिव चार्ज आ गया ना, ये इसको भी रिपेल करेगा, इसको भी। अब ये जैसे ही इधर आएगा ये भी नेगेटिव चार्ज और नेगेटिव और आ रहा है, ये फिर रिपेल होंगे इधर या इधर। तो ऐसा होगा कि जब साइज तो Carbon का छोटा है, उसमें आपने एक और इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा डाल दिया, नेगेटिव नेगेटिव सारे रिपेल करेंगे। जब रिपेल करेंगे तो ऐसा स्ट्रक्चर क्रिएट होगा कि Carbon एक जो एटम था वो एटम नहीं रह जाएगा, वो फट सकता है, इलेक्ट्रॉन इधर उधर भागेंगे, पूरी अनस्टेबिलिटी आ जाएगी। तो Carbon के अंदर स्टेबिलिटी नहीं रहेगी, इसलिए Carbon इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट नहीं कर सकता, ना तो एक्सेप्ट कर सकता है ना ही दे सकता है। एक्सेप्ट करने के लिए एक एग्जांपल समझ लो, एक कमरा है जिस कमरे में मैं अभी पढ़ा रहा हूं, इस कमरे की सपोज करके कैपेसिटी है बीस बच्चे, तो बीस बच्चे अगर इस कमरे में बैठ सकते हैं तो वो आराम से बैठे हुए हैं। मैंने क्या किया, इक्कीसवां बच्चा ले आया, एक और बच्चा आ गया इस कमरे में बैठने के लिए। तो जैसे ही वो ट्वेंटी फर्स्ट स्टूडेंट आएगा पढ़ने के लिए, इस रूम में बैठ गया, तो होगा क्या, कोई जो स्टूडेंट है किसी की तो जगह वो लेगा, जिसकी भी वो जगह लेगा वो कहाँ जाएगा, वो किसी और की गोदी में बैठेगा क्या? वो किसी और की गोदी में बैठेगा तो फिर वो उसको धक्का देगा, वो किसी और की गोदी में गिरेगा, वो किसी और की गोदी में गिरेगा। यानी कि एक इक्कीसवें के आने से पूरा रूम डिस्टर्ब। डिस्टर्ब का मतलब क्या होता है, डिस्टर्ब हो गया तो फिर सिस्टम गड़बड़ा जाएगा ना भाई, तो Carbon का सिस्टम गड़बड़ा सकता है। तो इसलिए Carbon के स्मॉल साइज होने के कारण ना तो ये इलेक्ट्रॉन आसानी से छोड़ता है, अगर इलेक्ट्रॉन छोड़ देता तब भी आयनिक बॉन्ड बन सकता था, और ना ही ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है। तो दोनों की दो कंडीशंस के अंदर कोवलेंट बॉन्ड बनता हुआ दिखाई देता है, आयनिक बॉन्ड नहीं बनता है। राइट स्टूडेंट्स, I hope के बिल्कुल एकदम से क्लियर हो गया होगा, राइट। तो अगर क्लियर हो गया तो हम थोड़ा सा आगे बढ़ लेते हैं।
अभी तक मैंने बता दिया आपको कि क्या क्या होता है। अच्छा, अब मैं Carbon के कंपाउंड्स जो हैं उसकी कुछ प्रॉपर्टी आपको बता दूं। कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, इसकी प्रॉपर्टीज क्या है? ये पुअर कंडक्टर होते हैं, पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते भाई, इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। वीक होंगे ये, ठीक है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होंगे, ठीक है, लेस हार्ड या सॉफ्ट कह लो, ठीक है। इस तरह के कंपाउंड जो है Carbon के बनते हैं, राइट। अब Carbon के कुछ एलोट्रोप होते हैं, Carbon की कुछ वैरायटीज हैं। वो वैरायटीज में से दो वैरायटीज जो कि बहुत ज़्यादा पेपर में पॉपुलर हैं, पेपर में पूछी जाती हैं और आपकी एन सी ई आर टी की बुक में दे भी रखी हैं, वो क्या हैं वो पढ़ लेते हैं। वो है ग्रेफाइट एंड डायमंड। तो Carbon के जो एलोट्रोप्स हैं, एक एलोट्रोप है ग्रेफाइट, एक एलोट्रोप है डायमंड, ठीक है। तो ग्रेफाइट और डायमंड, देखो भाई ग्रेफाइट और डायमंड का डिफरेंस पेपर में आता है। तो diamond and graphite, right. Diamond तो भाई hardest substance on the earth, hardest. ये है सॉफ्ट, कैसा सॉफ्ट? साबुन के जैसा, ठीक है। तो हार्डेस्ट और साबुन के जैसा सॉफ्ट, राइट। एक सेकंड डिफरेंस, जब इसके अंदर Carbon जुड़ता है तो एक carbon, one carbon four carbon के साथ जुड़ जाता है, इसके अंदर एक Carbon तीन Carbon से जुड़ता है, तो इसलिए इसका स्ट्रक्चर होता है थ्री डायमेंशनल, इसका स्ट्रक्चर होता है हेक्सागोनल। ये है गुड कंडक्टर, किसका? इलेक्ट्रिसिटी भैया, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा, राइट। और ये है बैड बॉय, बैड कंडक्टर, ये कुछ कंडक्ट नहीं करेगा, राइट। डायमंड और ग्रेफाइट के डिफरेंस याद कर लो स्टूडेंट्स, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डायमंड हार्ड है, ये सॉफ्ट है। डायमंड, एक डायमंड के अंदर बहुत सारे Carbon एटम होते हैं, एक Carbon एटम बाकी चार Carbon एटम से जुड़ता है। कैसे? इस Carbon के पास चार इलेक्ट्रॉन हैं, पता है ना, six atomic number two comma four, ये चार इलेक्ट्रॉन है ना इसके पास, तो ये चार के चार बाकी दूसरे Carbon से जुड़ेंगे, राइट। एक Carbon इससे भी जुड़ गया, इससे भी जुड़ गया, इससे भी जुड़ गया, ये Carbon चार Carbon से जुड़ रहा है। इस केस में ऐसा नहीं होगा, इस केस में एक Carbon तीन Carbon से जुड़ता है। समझ पा रहे हो ना? यस, समझ रहे हो भाई, मुझे पता लग गया, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। अच्छा, अब एक Carbon का एटम और भी है जिसका नाम है सी सिक्सटी, इसको बोलते हैं फुलरेंस। इसके अंदर कितने Carbon एटम होते हैं? साठ, साठ Carbon. शेप कैसी? फुटबॉल, Football kick, right, football है ना। तो ये आपने याद रखना है, दो तीन इसमें है, ऐसे ऐसे एग्जाम्पल हैं। अब एक टॉपिक पढ़ते हैं, versatile nature of carbon atom. भाई Carbon जो एटम है ना वो वर्सेटाइल होता है। वर्सेटाइल क्या भाई, डांसर है क्या वो, क्या करता है ये? तो देखते हैं versatile nature of carbon atom. Versatile, versatile भाई, वर्सेटाइल, वर्सेटाइल नेचर, ठीक है। वर्सेटाइल, वर्सेटाइल में क्या करता है Carbon? तो Carbon क्या है देखो, Carbon यूनिवर्स में अकेला एकमात्र ओनली केवल एलिमेंट है जो बहुत सारे एटम से जुड़ता रहता है। एक Carbon, मैंने बोला ना सी सिक्सटी, साठ Carbon एटम से जुड़ गया भाई Carbon, ठीक है, और इससे भी ज्यादा होते होंगे, पता नहीं कितने कितने, हजारों लाखों एटम से जुड़ता चला जाता है Carbon. तो Carbon बहुत सारे एटम से चेन की फॉर्म में जुड़ता रहता है, चेन में लॉन्ग चेन बना लेता है Carbon. ये Carbon जुड़ गया दूसरे से, फिर दूसरे से, फिर दूसरे से, Carbon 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 जुड़ते चले जा रहे हैं। ये वर्सेटाइल नेचर Carbon की कहलाती है कैटिनेशन। कैटिनेशन क्या कहलाती है? कैटिनेशन। तो ये प्रॉपर्टी है Carbon की, इसको बोलते हैं कैटिनेशन। ये वर्सेटाइल नेचर है Carbon की। अच्छा, अब Carbon का बॉन्ड तो पता चल गया था कौन सा था, कोवेलेंट। यस, अब Carbon का बॉन्ड था कोवेलेंट। अब स्टूडेंट्स एक चीज सिखाता हूं मैं आपको, ये Carbon, एक और Carbon, इसके पास भी चार इलेक्ट्रॉन हैं, इसके पास भी चार इलेक्ट्रॉन हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। अब Carbon इसने इस Carbon से ये इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिया, तो एक लाइन मैंने लगा दी, इस लाइन को बोलते हैं बॉन्ड। तो ये बॉन्ड बना Carbon और Carbon के बीच में। तो जब दो Carbon के बीच में ऐसे बॉन्ड बन जाए, उस Carbon के बॉन्ड को बोलते हैं कौन सा बॉन्ड? Single bond. ये कौन सा बॉन्ड है? Single bond. अब इसके तीन इलेक्ट्रॉन पड़े हैं, बाकी किसी और से जुड़े रहे होंगे, ठीक है। अब एक और डायग्राम, अब इसके पास दो इलेक्ट्रॉन पड़े हैं, इधर दो यहाँ लगा दिए मैंने, दो इसके इधर पड़े हैं, दो यहाँ लगा। अब Carbon ने दो दो इलेक्ट्रॉन आपस में जोड़ लिए, तो ये बॉन्ड बनेगा double bond. Yes, James Bond. अच्छा, अगर Carbon ने एक इलेक्ट्रॉन इधर छोड़ा, इस Carbon ने एक इधर छोड़ा, बाकी तीनों इलेक्ट्रॉन आपस में शेयर कर लिए, तो बनेगा ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। तो सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ये है ट्रिपल बॉन्ड। तो जो सिंगल बॉन्ड होता है इसे बोलते हैं सैचुरेटेड कंपाउंड। कौन सा? Saturated compound. और ये जो डबल और ये ट्रिपल है, डबल और ट्रिपल है, इनको बोलते हैं अनसैचुरेटेड, ठीक है, अनसैचुरेटेड Carbon कंपाउंड। यस, Unsaturated carbon compound. तो सैचुरेटेड Carbon कंपाउंड बता दिए, अनसैचुरेटेड Carbon कंपाउंड आपको मैंने बता दिए। एक छोटी सी वीडियो दोस्तों और बनेगी, इसलिए छोटा सा पार्ट रह गया है। ज़्यादा लंबी वीडियो बनाऊंगा तो बोर हो जाओगे, मैं भी थक जाता हूँ, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, आपको I hope समझ आ गया होगा। कुछ समझ नहीं आया तो मुझे मैसेज कर दो, कमेंट कर दो, मैं आपको बता दूंगा। और नेक्स्ट वीडियो फटाफट से अपलोड करने के लिए रेडी होता हूँ। Bye bye, thank you, thank you for the video.